Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे नीट की एलिजिबिलिटी के बारे में, यानी कि एडिशनल बायोलॉजी वाले कैंडिडेट्स या फिर ओपन स्कूल वाले कैंडिडेट्स या private कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल है या नहीं, क्योंकि NMC ने इसी के रिगार्डिंग एक new public notice दिया है, उसी के बारे में बात करेंगे। साथ ही एनटीए ने अभी NEET 24 का Syllabus declare किया है, उसके बारे में भी बात करेंगे। क्या NMC ने 6 अक्टूबर को जो Syllabus declare किया था सेम वही है या इसमें कुछ चेंजेज हुए हैं, तो इन दोनों सब्जेक्ट्स के बारे में हम यहाँ पर बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बायोलॉजी एडिशनल सब्जेक्ट की एलिजिबिलिटी के बारे में कि NEET 24 में क्या ये कैंडिडेट एग्जाम दे सकते हैं। तो मैं आपको इसमें बता दूँ कि जो 97 में रूल्स बना था एलिजिबिलिटी के लिए, नीट की एलिजिबिलिटी के लिए 1997 में जो रूल बना था उसमें ये कहा गया था कि जो कैंडिडेट्स फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से ट्वेल्थ पास का पास करते हैं वो नीट के लिए एलिजिबल हैं। और उसमें ये भी कहा गया था कि जो एडिशनल सब्जेक्ट है, एडिशनल बायोलॉजी वगैरह से ट्वेल्थ क्लास पास करते हैं या ओपन स्कूल से पास करते हैं या private कैंडिडेट्स जो हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है नीट के लिए, ये कहा गया था 1997 के रूल में। लेकिन इसके बाद में ये रूल चेंज किया दिल्ली हाई कोर्ट में, और उसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने जो डिसीजन दिया इन कैंडिडेट्स को अलाउ कर दिया था। लेकिन इनको अलाउ करने के बाद जब एमसीआई हुआ करता था 2018 में अलाउ किया था इनको दिल्ली हाई कोर्ट ने, और एमसीआई 2018 में इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ एक पिटिशन दायर कर दी थी कि ये कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं हैं रूल के मुताबिक। तो अभी वो सुप्रीम कोर्ट में केस चल ही रहा है, अभी सुप्रीम कोर्ट में केस पेंडिंग ही है। लेकिन हर साल ऐसा होता आ रहा है कि जो नीट का ब्राउचर रिलीज किया जाता है उसमें यही कहा जाता है कि ये कैंडिडेट्स अभी अलाउ हैं, यानी कि इनको छूट दी जाती है तब तक जब तक सुप्रीम कोर्ट का इसके रिगार्डिंग कोई फैसला नहीं आ जाता। मतलब कि ये तीनों कैंडिडेट, एडिशनल सब्जेक्ट वाले कैंडिडेट्स, ओपन स्कूल्स वाले कैंडिडेट्स और private कैंडिडेट्स अलाउ हैं जब तक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन नहीं आ जाता है इसमें। अब इसके बाद में आगे NMC ने ये सोचा कि कोर्ट केसेस ज्यादा हो गए, क्योंकि लखनऊ हाई कोर्ट में भी, इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी केस चल रहा है, काफी जगह इसी के एडिशनल सब्जेक्ट के केस चल रहे हैं, इसमें एनआईओएस के केस चल रहे हैं, private कैंडिडेट्स के केस चल रहे हैं। तो NMC ने ये डिसाइड किया है कि ये केस को विड्रॉल किया जाए। इनकी जो 14 जून 23 को मीटिंग हुई थी, उसमें यही डिसीजन लिया है कि इन केस को विड्रॉल कर लिया जाए। और 2023 में जो रूल बना है उसके अंदर ये कहा गया है कि जो एडिशनल बायोलॉजी वाले सब्जेक्ट वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो इसके लिए अलाउ हैं नीट की एग्जाम के लिए। तो जब ये केसेस वापस लिए जाएंगे तो इसमें जो एडिशनल सब्जेक्ट वाले कैंडिडेट्स हैं वो भी अलाउ किए जाएंगे, एनआईओएस जो ओपन स्कूल के कैंडिडेट्स हैं वो भी अलाउ किए जाएंगे और private कैंडिडेट्स हैं वो भी अलाउ किए जाएंगे। ये जल्द ही नोटिफिकेशन हमें एनटीए का जब ब्रोचर आएगा नीट का, उसमें हमें देखने को मिल जाएगा। ये अच्छी बात है कि इन स्टूडेंट्स को परमिट कर दिया गया है, ये नीट की एग्जाम दे सकते हैं, सिलेक्शन ले सकते हैं। तो ये तो था नीट की एलिजिबिलिटी के बारे में, एडिशनल सब्जेक्ट के बारे में। अब बात करते हैं हम सिलेबस के बारे में। नीट का जो सिलेबस इस बार चेंज किया NMC ने 6 अक्टूबर को जो नोटिस दिया था उसी नोटिस को एनटीए ने भी कंफर्म कर दिया है, यानी वही नोटिस एनटीए ने डाला है, उसमें कुछ कमियां थी वही कमियां रह गई हैं। और इसमें आप इसकी N T A dot A C dot in की वेबसाइट पर ये सिलेबस देख सकते हैं। 6 अक्टूबर का वही NMC का सिलेबस है जो आपने पहले देख लिया होगा। इसमें फिजिक्स के कौन से टॉपिक हैं, केमिस्ट्री के कौन से टॉपिक हैं, बायोलॉजी के कौन से टॉपिक्स हैं, ये आप N T A dot A C dot in पर भी देख सकते हैं, वहां भी ये सिलेबस पड़ा हुआ है और NMC की वेबसाइट पर भी ये सिलेबस पड़ा हुआ है। तो आप चेंज सिलेबस के अकॉर्डिंग ही अपनी तैयारी करें। इसमें फालतू के सब्जेक्ट्स वगैरह, फालतू के टॉपिक्स वगैरह, फालतू के पढ़ने से कोई मतलब नहीं निकलेगा। जो सिलेबस एनटीए ने डिक्लेयर किया है वही सिलेबस के अकॉर्डिंग आप तैयारी करें। अभी आपके पास समय है, अभी भी समय इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि पिछली बार भी जो counseling है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को एंड हुई थी, अब की बार तो बहुत जल्दी एंड हो गई थी। तो आप अभी तैयारी कर सकते हैं, आपके पास में काफी समय है और तैयारी करके आप आराम से सिलेक्शन ले सकते हैं। इसमें ये कंफर्म हो गया कि नीट का जो एग्जाम है एनटीए करवाएगा, क्योंकि कुछ दिन पहले NMC ने जो ड्राफ्ट तैयार किया था उसमें यही कहा गया था कि कोई एग्जामिनेशन कंडक्टिंग बॉडी एग्जाम करवाएगी, तो ये एग्जामिनेशन कंडक्टिंग बॉडी एनटीए है और यही एग्जाम कंडक्ट करवाएगी NEET 24 का। तो ये जानकारी थी सिलेबस के बारे में और इसमें एडिशनल बायोलॉजी और एलिजिबिलिटी के बारे में जो एनआईएस कैंडिडेट हैं, private कैंडिडेट हैं, उनके बारे में। बाकी अपडेट जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक जय हिंद।